Welcome to Math Solutions Foundation. इस वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे Surds. और यदि आपने कभी भी नहीं पढ़ा Surds के बारे में और Surds को कैसे ऐड करते हैं, Subtract कैसे करते हैं, Multiply कैसे करते हैं और Divide कैसे करते हैं, यदि आपने class 9th में एंट्री की है और इनके बारे में अभी स्टार्टिंग कर रहे हैं, तो इस वीडियो में आप पूरी तरह से समझ जाओगे कि Surds क्या हैं और कैसे इनको ऐड करते हैं, कैसे इनको Subtract करते हैं और कैसे Multiply किया जाता है और कैसे Divide करते हैं। क्या इसका मतलब बेसिक कॉन्सेप्ट है, आप समझ जाओगे। तो आप इतना तो जानते ही होंगे कि टू को थ्री में ऐड करने पर क्या होता है, फाइव होता है। लेकिन कभी आपने सोचा है कि रूट टू में यदि रूट थ्री को ऐड करें तो क्या होगा, या फिर रूट टू में से यदि माइनस कर दें रूट थ्री तो क्या आएगा, या फिर रूट टू में Multiply कर दें रूट थ्री से तो क्या बनेगा, या कैसे सॉल्व करेंगे इसको। यदि ऐसे प्रॉब्लम्स यदि आपके जीवन में अभी नहीं आए हैं, आप पहली पहली बार स्टार्टिंग कर रहे हो, तो इस वीडियो में पूरी तरह से समझ जाओगे कि कैसे ये सारे कॉन्सेप्ट्स ऑपरेट होते हैं। मतलब कि ये जो चार ऑपरेशंस हैं, subtraction, addition, multiplication and division, ये जो चार ऑपरेशंस हैं जो आप बचपन से पढ़ते आ रहे हो, इंटीजर्स पर अप्लाई करते आ रहे हो, है ना, उनको आप Surds पे कैसे अप्लाई करोगे, Surds होते क्या हैं, इनके बारे में भी जानेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले समझते हैं कि Surds होते क्या हैं, इसका डेफिनेशन क्या होता है। देखिए, Surds एक्चुअली इरेशनल नंबर होते हैं। Surds क्या होते हैं? Irrational numbers. लेकिन सारे इरेशनल नंबर Surds नहीं होते। All irrational numbers are not surds. तो हम लोग डिस्कस करेंगे कि कौन से इरेशनल नंबर्स हैं जो Surds नहीं होते। पहले तो समझना पड़ेगा कि इसका डेफिनेशन क्या है। तो देखिए, यदि मान लीजिए कोई एक पॉजिटिव रेशनल नंबर लेते हैं आप ए, पॉजिटिव रेशनल नंबर का मतलब क्या हो गया, जैसे कि टू, टू क्या है, पॉजिटिव रेशनल नंबर है, थ्री, फोर, सिक्स, या फिर फोर अपान सेवन, या एट अपान नाइन, या फिर nine upon five, all these numbers are positive rational numbers. यदि आप ए इन सभी में से कोई एक लेते हैं, ठीक है, और उसके पावर में, मतलब ए के पावर में वन अपान एन लेते हैं, और ये एन क्या होना चाहिए, पॉजिटिव इंटीजर। तो पॉजिटिव इंटीजर का मतलब क्या हो गया, ऑल नेचुरल नंबर्स। मतलब टू से स्टार्ट करिएगा, two three four five six seven eight nine. यदि एन की जगह पे लेते हैं टू थ्री फोर फाइव तो मिलेगा हमें one upon two, one upon three, one upon four, one upon five.
तो क्या बन जाएगा हमें, हमें मिलेगा कुछ इस तरीके से, ए के पावर में देखिए क्या मिलेगा, हमें मिलेगा कुछ इस तरीके से, ए टू दी पावर मिल जाएगा one upon two, a to the power one upon three, a to the power one upon four, a to the power one upon five, ऐसे करके नंबर्स मिलने लगेंगे। और ये जो नंबर्स मिलते हैं यदि ये सॉल्व नहीं हो पा रहे हैं, मतलब कि a to the power one upon two में टू कैंसिल आउट नहीं हो पा रहा, ठीक है, और यहाँ पर a to the power one upon three में थ्री कैंसिल आउट नहीं हो पा रहा, मैं बताऊंगा कि क्या कैंसिल आउट होने का मतलब क्या है यहाँ पर। तो यदि नहीं हो पा रहा तो ये नंबर्स कहे जाएंगे Surds, ठीक है। जैसे कि मैं यहाँ पर एग्जांपल के तौर पर दिखाता हूँ आपको कि टू टू दी पावर यदि हम लिखते हैं वन अपान टू, तो यहाँ पर टू, ये जो जो डिनोमिनेटर में टू है वो क्या है, नेचुरल नंबर है, मतलब कि पॉजिटिव इंटीजर है, और ये जो टू है वो क्या है, रेशनल नंबर है, पॉजिटिव। तो इसका मतलब बस ये दो कंडीशन फॉलो होना चाहिए था और ये टू कैंसिल आउट नहीं होना चाहिए, मतलब ये वन अपान टू, जो वन अपान टू मैंने लिखा है, ये टू कैंसिल आउट कैसे हो पाएगा, नहीं हो पाएगा यहाँ पर। तो दिस इज अ सर्ड। लेकिन कहाँ पर सर्ड नहीं होगा, समझिए ध्यान से। फोर टू दी पावर यदि हम लेते हैं वन अपान टू, तो ये टू कैंसिल आउट हो जाएगा, भले ही सारे कंडीशंस मेट हो रहे हैं, बट यदि कैंसिल आउट हो गया ये टू, तो रेस ये नंबर सर्ड नहीं होगी। जैसे कि फोर को लिख सकते हैं हम two to the power two, और whole to the power one upon two है ही, तो Multiply होगा यहाँ पर एक्सपोनेंट रूल से, तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा, तो मिलेगा हमको टू। तो ऐसा नहीं होना चाहिए क्योंकि ये मिल गया हमें रेशनल नंबर। कभी भी ये जो सर्ड होगा वह किसी रेशनल नंबर का रेशनल नंबर के फॉर्म में रिप्रेजेंट नहीं हो सकता, याद रखिएगा, ठीक है। तो ये सारे नंबर्स बोले जाएंगे Surds. तो इसका एक अलग, एक अनदर फॉर्म भी है, मतलब ए टू दी पावर यदि वन अपान एन लिखते हैं तो इसको हम ऐसे भी लिखते हैं, ये जो एक बनाते हैं साइन, ये साइन है स्क्वायर रूट का, लेकिन स्क्वायर रूट के यहाँ पर, यहाँ पर यदि हम पावर लिखे हैं वन अपान एन, तो एन को यदि यहाँ लिख देते हैं तो इसको बोलते हैं हम लोग एनथ रूट। क्या बोलेंगे इसको, nth root, nth root of a. तो इस सर्ड को हम ऐसे भी लिखते हैं, इसको बोलते हैं एनथ रूट ऑफ ए। मतलब कि जैसे कि मान लीजिए ए टू दी पावर रहेगा वन अपान फोर, तो इसका मतलब हो गया कि ये फोर्थ रूट ऑफ ए है, मतलब ऐसे लिख सकते हैं हम फोर्थ रूट ऑफ ए, और this is a rational number. तो ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल मिल जाएंगे। यहाँ पर जो मैंने four to the power one upon two लिखा था, ऐसे और भी एग्जाम्पल आपको दिखा दूं मैं, तो आप लिख सकते हैं twenty seven to the power one upon three. ये नंबर क्या है, सर्ड नहीं है। क्यों? क्योंकि ये थ्री कैंसिल आउट हो जाएगा, क्योंकि हम लिख सकते हैं ट्वेंटी सेवन को थ्री टू दी पावर थ्री और whole to the power one upon three होगा, कैंसिल आउट हो जाएगा, मिल जाएगा थ्री, तो रेशनल नंबर बन गया। रेशनल नंबर नहीं बनना चाहिए ये सर्ड।
तभी बोलेंगे उसको सर्ड। ठीक है, इतना क्लियर हो गया। अब हम समझते हैं कि कौन से ऐसे नंबर्स हैं, कौन से इरेशनल नंबर्स ऐसे हैं जो सर्ड नहीं हो सकते, क्योंकि all surds are irrational numbers. ये सारा आपने यहाँ पर देखा two to the power one upon two, या फिर इसमें से कोई भी इरेशनल नंबर ले लीजिए, पॉजिटिव नंबर, उसके पावर में लीजिए वन अपान एन, तो जो नंबर्स मिलेंगे वो एक्चुअली इरेशनल नंबर ही तो होते हैं, है कि नहीं? Root two, root three, root four, root five, sorry root four नहीं, root five, root six, root seven, root ten, root eleven, root twelve, ये सारे सारे क्या हैं? Surds हैं। लेकिन कौन से ऐसे नंबर्स हैं जो, अब ये सारे नंबर क्या हैं? इरेशनल हैं, तो कौन से ऐसे नंबर्स होंगे जो इरेशनल होंगे बट Surds नहीं होंगे? तो कुछ ऐसे भी एग्जांपल मैं आपको यहाँ दे देता हूँ। जैसे पाई, पाई क्या है? इरेशनल है, but it is not a surd, क्योंकि इसको हम समथिंग टू दी पावर, मतलब समथिंग टू दी पावर इतना के फॉर्म में एक्सप्रेस नहीं कर सकते, a to the power one upon n के फॉर्म में एक्सप्रेस नहीं कर सकते, तो हमारा डेफिनेशन के अनुसार ये मैच नहीं कर रहा है, therefore pi is not a surd, but it is definitely a an irrational number. तो इरेशनल नंबर का जो सेट है वो बड़ा होता है, कहने का मतलब। तो इतना आप समझ गए कि Surds क्या होते हैं। एक बार और यहाँ पर हम रिवीजन कर लेते हैं। कोई भी पॉजिटिव रेशनल नंबर यदि उसके पावर में है वन अपान एन, और एन क्या होना चाहिए? पॉजिटिव इंटीजर, और ये सॉल्व नहीं हो पा रहा, मतलब एन कैंसिल आउट नहीं हो पाता, तब हम बोलेंगे कि ये नंबर जो है वो क्या है? सर्ड है। ओके, अब समझते हैं कि Surds को कैसे हम ऐड करते हैं और Subtract करते हैं। Addition and subtraction between surds. Addition करने के लिए या Subtract करने के लिए Surds के बीच में केवल एक ही रूल है, एक ही प्रिंसिपल है, और वो क्या कहता है कि हम addition या subtraction केवल और केवल लाइक Surds में कर सकते हैं। मतलब यदि लाइक Surds दिया है तभी हम उन दो, दो Surds को ऐड कर सकते हैं या Subtract कर सकते हैं। तो लाइक Surds होता क्या है? लाइक Surds, देखिए लाइक Surds वो Surds होते हैं जिसमें रूट की क्वांटिटी सेम हो, जैसे कि टू रूट टू है और थ्री रूट टू है। इन दोनों Surds में ध्यान से देखिए, यहाँ पे रूट टू है और यहाँ पे रूट टू है, तो मतलब कि रूट की क्वांटिटी दोनों में सेम है, इसीलिए बोलेंगे इसको लाइक Surds। तो केवल ऐसे Surds को हम ऐड कर सकते हैं। कैसे ऐड करेंगे? जब ऐड करना होगा तो ये रूट की क्वांटिटी को हम कॉमन ले लेते हैं, और कॉमन लेने के बाद जो ये उसका कोफिशिएंट बचता है, मतलब थ्री और ये टू, केवल इनको ऐड करते हैं। मतलब कि हम ऐसे करते हैं, देखिए टू रूट टू को ऐड करना हो यदि थ्री रूट टू में, तो जो रूट की क्वांटिटी है उसको कॉमन ले लेंगे, मतलब बाहर निकाल लेंगे, तो रूट टू बाहर आ गया। अब यहाँ पर ब्रैकेट में क्या बचा, यहाँ बचा टू प्लस थ्री, ऐसे करते हैं तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, टू प्लस थ्री फाइव हो जाएगा, तो फाइव होगा तो फाइव को पहले रखिए फिर रूट टू, इतना आंसर आ जाएगा। तो ऐसे करने के बजाय हम माइंड में भी कर सकते हैं, केवल इसके कोफिशिएंट को रूट टू का कोफिशिएंट यहाँ पर क्या है टू है और रूट टू का कोफिशिएंट यहाँ पर थ्री है, दोनों को ऐड कर दीजिए, थ्री टू फाइव होगा तो फाइव रूट टू डायरेक्टली भी लिख सकते हैं। लेकिन आप अनलाइक Surds को ऐड या Subtract नहीं कर सकते। मतलब कि यदि ऐसे दिया हो कि टू रूट टू और एक दूसरा सर्ड दिया हो थ्री रूट थ्री, ठीक है, तो ये दोनों क्या हो गए unlike Surds. क्यों? क्योंकि इसमें रूट की क्वांटिटी डिफरेंट है, ये दोनों क्या है डिफरेंट है, इसीलिए हम इन दोनों को ऐड नहीं कर सकते या Subtract नहीं कर सकते। तो इसका मतलब कि addition इन दोनों का एग्जिस्ट नहीं करता सर, होता है, एग्जिस्ट करता है। मतलब हम इसको ऐड करेंगे तो ऐसे लिखेंगे सिंपली टू रूट टू में यदि ऐड करना हो प्लस थ्री रूट थ्री, तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। मतलब कि यही हमारा क्या है आंसर है, कुछ नहीं करना सिंप्लीफाई इसमें। तो अनलाइक टर्म्स को ऐड करते समय बस ऐसे ही एज इट इज रख देते हैं, there is no any additional solving. लेकिन लाइक टर्म्स में कोफिशिएंट्स को ऐड करते हैं। अच्छा, Subtract कैसे करते हैं फिर? देखिए subtraction का मैं एक एग्जांपल देता हूं आपको। यदि आपके पास है रूट फिफ्टी, ठीक है, और रूट फिफ्टी से माइनस करना है रूट एटीन, तो सबसे पहले तो आप देखेंगे कि फिफ्टी के फैक्टर्स क्या हैं और उसमें से कुछ पेयर बन रहा है क्या, उसको बाहर निकाल सकते हैं। मतलब इसको सिंप्लीफाई जरूर करिएगा आप, जरूर नहीं करेंगे यदि सिंप्लीफाई तो आपको लगेगा कि यहाँ पे रूट के टर्म्स अलग अलग हैं, तो फिर सॉल्व तो हो ही नहीं पाएगा। ऐसा नहीं सोचना है, आपको इसको फैक्टराइज करना है पहले। तो फिफ्टी को फैक्टराइज करेंगे तो मिलेगा five into five twenty five, twenty five to जा होता है फिफ्टी, इतना आएगा, माइनस अंडर रूट एटीन को फैक्टराइज करिए तो मिलेगा two into three into three, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए यदि हम इसको सॉल्व करेंगे तो देखिए फाइव जो है रूट के बाहर आ जाएगा, मतलब मिल जाएगा हमें फाइव रूट टू, ठीक है, फाइव रूट टू मिलेगा, माइनस यहाँ देखिए थ्री बाहर आ सकता है तो ये मिलेगा थ्री रूट टू। अब आप देख रहे होंगे कि रूट की क्वांटिटी सेम हो गई, रूट की क्वांटिटी मैच कर रही है, तो रूट को कॉमन ले सकते हैं और फाइव माइनस थ्री कर सकते हैं। मतलब इसको ले सकते हैं हम फाइव माइनस थ्री ब्रैकेट में और बाहर रूट टू बाहर निकाल सकते हैं, राइट। फाइव माइनस थ्री क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा, टू रूट टू। मतलब कि रूट फिफ्टी में से यदि रूट एटीन माइनस करेंगे तो टू रूट टू आएगा, और टू रूट टू को यदि हम केवल रूट में रखें तो क्या होगा, टू तो अंदर पहले से था, इस टू को यदि हम इस रूट के अंदर डालें तो क्या मिलेगा, टू इंटू टू, दो बार Multiply करना पड़ेगा, मतलब ये हो जाएगा अंडर रूट ऑफ एट। मतलब कि root fifty minus root eighteen करेंगे तो मिलेगा रूट एट। तो ऐसे भी करके आप समझेंगे, सॉल्व करेंगे, ओके। मतलब कि हमें यहाँ पर सिंप्लीफाई करके फाइंड करना पड़ेगा कि रूट की क्वांटिटी सेम है कि नहीं है। मतलब प्राइम नंबर्स में कन्वर्ट जरूर कर लीजिएगा, या ऐसे नंबर्स में कन्वर्ट करिएगा जिसका पेयर नहीं बन पा रहा, तब आपको कन्फर्मली पता चल जाएगा कि उन दो टर्म्स को ऐड कर सकते हैं या नहीं कर सकते, ठीक है। तो this is it in subtraction and addition of surds.
अब चलिए मूव करेंगे multiplication ऑफ बिटवीन Surds. चलिए समझते हैं Multiply कैसे करेंगे Surds को। तो इसमें केवल एक बेसिक कॉन्सेप्ट है जो समझ गए आप तो Multiply करने में कोई गलती नहीं करोगे। वो क्या है समझिए ध्यान से, एग्जाम्पल से लेकर समझते हैं। Minus two root, let us suppose ले लेते हैं यहाँ पर थ्री, तो माइनस टू रूट थ्री एक सर्ड है, इसको Multiply करेंगे फोर रूट सिक्स में। समझिए ध्यान से, यहाँ पर पहले पहले हम साइन का multiplication करते हैं, मतलब कि साइन का multiplication यहाँ पर जो साइन है प्लस, उससे Multiply करेंगे। उसके बाद जो कोफिशिएंट होता है, देखिए रूट की क्वांटिटी को हमेशा हम रूट की क्वांटिटी से Multiply करते हैं, हमेशा रूट की क्वांटिटी रूट की क्वांटिटी से ही Multiply होगी। और एक और बात, रूट की क्वांटिटी को देखना पड़ेगा कि स्क्वायर रूट दोनों है कि नहीं, या फिर क्यूब रूट यदि है दोनों तो दोनों क्यूब रूट होना चाहिए, दोनों यदि फोर्थ रूट हैं तो दोनों को फोर्थ रूट ही होना चाहिए, क्योंकि तभी तो यहाँ सॉल्व हो पाएगा। देखिए जैसे आपको समझाते हैं यहाँ पर कि रूट थ्री को मान लीजिए कि रूट टू में Multiply करना है, तो थ्री का पावर है वन अपन टू इंटू यहाँ पावर है वन अपन टू, दोनों को सॉल्व करेंगे तो देखिए थ्री इंटू टू करते हैं और ब्रैकेट में कॉमन पावर ले लेते हैं वन अपन टू। तो ये कॉमन पावर तभी ले पाएंगे जब दोनों का सर्ड, दोनों का जो ये साइन है स्क्वायर रूट हो। देखिए यहाँ भी स्क्वायर रूट है और दोनों जगह स्क्वायर रूट है, तो दोनों जगह जो है cube root, fourth root, fifth root होना चाहिए, तभी आप उन दोनों को साथ में Multiply कर सकते हैं। तो ये कॉन्सेप्ट हो गया। अब यहाँ समझिएगा, यहाँ मैंने बताया कि साइन को Multiply करेंगे साइन से, और जो रूट की क्वांटिटी है उसको Multiply करेंगे रूट की क्वांटिटी से, और रूट को छोड़ करके जो यहाँ पर कोफिशिएंट होता है मतलब फोर, उसको Multiply करेंगे, जो यहाँ पर टू है कोफिशिएंट रूट थ्री का, उसके साथ Multiply करेंगे, मतलब कोफिशिएंट को Multiply करेंगे कोफिशिएंट के साथ। मतलब यहाँ पर क्या हो जाएगा थोड़ा समझते हैं। माइनस से Multiply करेंगे प्लस में तो मिलेगा माइनस, फिर कोफिशिएंट को Multiply करते हैं, देखिए two into four, two four जा एट, मतलब कि टू इंटू फोर करेंगे, ठीक है। और जो यहाँ पर रूट की क्वांटिटी है उसको रूट के अंदर Multiply करेंगे, मतलब कि थ्री इंटू सिक्स ऐसे करेंगे। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, देखिए माइनस फोर टू जा एट, माइनस एट आ जाएगा, और अंडर रूट के अंदर जो थ्री इंटू सिक्स आया इसको थोड़ा सा फैक्टराइज कर लीजिए, three into two into three कर सकते हैं, और थ्री थ्री पेयर बन गया तो ये बाहर निकल सकता है, तो बाहर निकाल लेंगे इसको, तो एट इंटू ये थ्री हो जाएगा एक बार, और अंडर रूट टू मतलब कि eight three twenty four minus twenty four root two, ये आपका आंसर होगा। मतलब कि जब हम जब हम Multiply करेंगे टू, सॉरी ये तो इतना ज़्यादा हो गया है, देखिए माइनस टू रूट थ्री से Multiply करेंगे जब फोर रूट सिक्स में तो बन जाएगा इतना minus twenty four root two.
तो ऐसे Multiply करेंगे। Multiply करने का कंसेप्ट बस इतना ही है, बस जो अंडर रूट के अंदर क्वांटिटी आएगी तो उसको फैक्टराइज करके पेयर बना करके, यदि पेयर बनेगा तो बाहर निकाल लीजिएगा और सिंपल तरीके से ऐसे रख लीजिएगा, तो तभी आपका सही आंसर आने का चांस रहेगा। ओके, तो चलिए आप सीखते हैं डिवीजन कैसे करते हैं। तो देखिए डिवीजन जब करते हैं Surds में तो इसका कंसेप्ट एक्चुअली एकदम सेम है जैसे Multiply करते हैं। तो multiplication में मैंने बताया कि Multiply करते हैं रूट की क्वांटिटी को रूट की क्वांटिटी से, तो यहाँ भी Divide करेंगे रूट की क्वांटिटी को रूट की क्वांटिटी से, और जो डिवीजन होगा कोफिशिएंट में वो तो होगा ही होगा। जैसे एग्जांपल लेकर आपको बताएं, ट्वेल्व रूट सिक्स है मान लीजिए, और इसको Divide करना है थ्री रूट टू से, तो जब ऐसे Divide करेंगे तो इसको हम लिख सकते हैं इस तरीके से भी, twelve root six whole upon three root two. तो समझिएगा ध्यान से, यहाँ पर यदि रूट रूट सेम है, मतलब कि यहाँ पर स्क्वायर रूट है तो यहाँ भी स्क्वायर रूट है, या फिर यहाँ पर क्यूब रूट है तो यहाँ भी क्यूब रूट है, यदि सेम सेम रूट है तब तो आप जैसे कैंसिल आउट करते हैं वैसे भी कैंसिल आउट कर सकते हैं। और यहाँ पर देखिए जो थ्री है वो कोफिशिएंट है रूट टू का, तो इस कोफिशिएंट को रूट सिक्स के कोफिशिएंट से ही केवल कटा सकते हैं। तो थ्री वन जा थ्री एंड थ्री फोर जा ट्वेल्व, तो ये कट गया, हमें मिला फोर। अब यहाँ रूट के अंदर जो क्वांटिटी है उसको भी कटा सकते हैं आप, यदि दोनों का रूट का जो साइन है सेम है तो। तो यहाँ सेम है तो टू वन जा टू और टू थ्री जा सिक्स, मतलब ये आ जाएगा रूट में थ्री। तो four root three is your answer. तो यहाँ पर यदि हम थोड़ा अंदर जाकर देखें कि आखिर कैसे हुआ Multiply, ये कैसे हुआ Divide, तो ये ट्वेल्व तो थ्री से पता चल गया कैसे हुआ, लेकिन ये रूट सिक्स को रूट टू से जब किए तो रूट थ्री कैसे आया। तो हम जानते हैं इसको ऐसे सॉल्व करने के लिए कि इतना बराबर होता है रूट सिक्स अपान टू, ऐसा कर सकते हैं। फिर टू वन जा टू, टू थ्री सिक्स, तो यहाँ पे बना हमारा रूट थ्री, ऐसे करके आ जाता है। तो हमने डायरेक्टली यहाँ पे कर दिया आपके लिए। तो सिंपली हम डिवीजन में ठीक वैसे ही करते हैं जैसे multiplication में करते हैं। हाँ, एक बात है, यदि बाइनरी नंबर रहेगा, जैसे मान लीजिए कि टू में Divide करना है टू प्लस रूट थ्री से, यदि ऐसा नंबर दे दे, ये ये सर्ड नहीं है but it is a it is an irrational number. तो यदि ऐसा रहेगा तो पहले आपको ये डिनोमिनेटर को रेशनलाइज करना पड़ेगा और रेशनलाइज करके तब जाकर के सॉल्व कर सकते हैं। तो टू प्लस रूट थ्री है तो Multiply कर दें हम यदि न्यूमरेटर में टू माइनस रूट थ्री से और डिनोमिनेटर में भी Multiply कर दें टू माइनस रूट थ्री से, तो ये क्वांटिटी जो डिनोमिनेटर में है वो रेशनल नंबर बन जाएगी और फिर हम जब सिंप्लीफाई करके सॉल्व करेंगे तो वो हमारा आंसर होगा। जैसे इस केस में हमारा आंसर आ जाएगा two whole two minus root three इतना आ जाएगा अपान, यहाँ पर सॉल्व करेंगे देखिए तो ए प्लस बी है और ये है ए माइनस बी, तो A square minus B square हो जाएगा, मतलब कि टू का स्क्वायर मतलब फोर हो जाएगा, फोर माइनस रूट थ्री का स्क्वायर मतलब कि three, four minus three is one, तो यहाँ Multiply करेंगे यहाँ पे आ जाएगा two whole two minus two in bracket two minus root three, तो इतना आंसर आ जाएगा क्योंकि डिनोमिनेटर में तो वन हो जाएगा, four minus three is one. तो ऐसे करके आप सॉल्व करेंगे यदि डिनोमिनेटर में ऐसे दिया है तो। वैसे वैसे हम लोग यहाँ पर Surds के बारे में स्टडी कर रहे हैं, तो Surds ये है नहीं, तो Surds में डिवाइड ऐसे करते हैं। Okay, that is so simple. यदि कोई भी डाउट अभी भी आपको लग रहा है तो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। यदि डाउट नहीं है तब भी आप कमेंट बॉक्स में कुछ लिखिए। इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके अपने दोस्तों को शेयर करिए। और यदि कोई भी एक्सरसाइज का सोल्यूशन चाहिए, चाहे कोई भी बुक हो आपके पास, तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। I will try to solve that exercise for you. Okay, thank you so much for watching. Bye.